आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत है। आज का जो क्लास हम लोगों का होने वाला है बहुत बेहतरीन क्लास है और इस क्लास में हम लोग उपराष्ट्रपति का चुनाव संपन्न हो चुका है और इसका गिनती भी संपन्न हो चुका है और हमारे देश के नए उपराष्ट्रपति के रूप में श्री जगदीप धनखड़ जी चुन के आ भी चुके हैं। उनका वो देश के अगले राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के रूप में चुने जा चुके हैं। उसी के बारे में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। इसके अंदर उपराष्ट्रपति को क्या-क्या कार्य दिया गया है, कौन उपराष्ट्रपति बन सकते हैं, भारत के अभी तक कौन-कौन उपराष्ट्रपति रहे, इन सभी चीज़ों को इस क्लास के अंदर पूरी तरह से पढ़ने वाले हैं, है ना। इस क्लास को आप लोग अच्छे से देख के जाइएगा। आने वाले एग्जाम में उपराष्ट्रपति से संबंधित अगर क्वेश्चन आएगा तो इस क्लास से जरूर निश्चित रूप से टैली करेगा, इसलिए इस क्लास को आप लोग पूरा देखिएगा। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं, उपराष्ट्रपति के बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले देखिए, उपराष्ट्रपति जो है भारत के अंदर एक उपराष्ट्रपति होते हैं। भारत के अंदर क्या है, एक उपराष्ट्रपति होते हैं। ये किस अनुच्छेद के अंदर कही गई है? अनुच्छेद नंबर तिरसठ। ध्यान रखिएगा, भारत के अंदर एक रूप उपराष्ट्रपति होते हैं। ये किस अनुच्छेद के अंदर है? अनुच्छेद नंबर तिरसठ के अंदर। अगर हम लोग उपराष्ट्रपति के बारे में बात करें कि उपराष्ट्रपति का पद किस देश के संविधान से अपनाया गया है, तो ध्यान रखिएगा यूएसए से लिया गया। उपराष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति का पद कहाँ से लिया गया, किस देश से? यूएसए के संविधान से अपनाया गया है। ध्यान रखना है। ये डबल स्टार का क्वेश्चन को कीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। भारत के जो उपराष्ट्रपति होते हैं वो राज्यसभा के पदेन सभापति होते हैं। राज्यसभा के पदेन सभापति कौन होते हैं? उपराष्ट्रपति। ये किस अनुच्छेद के अंदर कहा गया है? अनुच्छेद नंबर चौवन में कहा गया है भारत के जो उपराष्ट्रपति होंगे, भारत के जो उपराष्ट्रपति होंगे वो राज्यसभा के पदेन सभापति होंगे। ये किस अनुच्छेद के अंदर है? अनुच्छेद नंबर चौसठ। ध्यान रखिएगा, ये बेहद इंपॉर्टेंट है। भारत का उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होते हैं, किस अनुच्छेद के अंदर? अनुच्छेद चौवन। देखिए मेरे भाई, यहाँ पे आर एस लिखे हैं, इसका मतलब हो जाएगा आर फॉर राज्य, एस फॉर सभा। जहां पर हम आर एस लिखेंगे इसका मतलब आप समझ जाइए राज्यसभा, एल एस लिखेंगे इसका मतलब समझ जाइए लोकसभा। तो भारत के जो उपराष्ट्रपति होते हैं वो राज्यसभा के पदेन सभापति होते हैं। किस आर्टिकल के अंदर? 64 के अंदर। क्लियर है? अगला देखते हैं, उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सदस्य नहीं होते हैं। उपराष्ट्रपति जो होते हैं वो राज्यसभा के सदस्य नहीं होते, उनको मत देने का अधिकार भी प्राप्त नहीं है, किंतु राज्यसभा के सब राज्यसभा के सभापति होने के नाते उनको निर्णायक मत देने का अधिकार है। ध्यान रखना है, राज्यसभा के सदस्य नहीं होते हैं उपराष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति को वोट देने का भी अधिकार नहीं है, किंतु यहाँ पर एक बात कही गई, किंतु राज्यसभा के सभापति होंगे उपराष्ट्रपति। इसी राज्यसभा के सभापति के नाते उनको निर्णायक मत देने का अधिकार है। क्लियर है? निर्णायक मत कब दे सकते हैं? जबकि मत बराबर हो जाए, मत बराबर हो जाए उस स्थिति में उनको मतदान करने का अधिकार है, निर्णायक मत देने का अधिकार है। किनको? उपराष्ट्रपति को नहीं, राज्यसभा के पदेन सभापति के रूप में उनको निर्णायक मत देने का अधिकार है, ध्यान रखना है। अगला देखते हैं, उपराष्ट्रपति का अगर पद खाली है, राष्ट्रपति का सपोज that राष्ट्रपति का पद खाली हो तो राष्ट्रपति का पूरा कार्य कौन करेगा? उपराष्ट्रपति। किस अनुच्छेद के अंदर कहा गया है? 65 में। 65 अनुच्छेद 65 के अंदर ये कहा गया है राष्ट्रपति का अगर पद खाली है तो उस स्थिति में राष्ट्रपति का पूरा कार्य कौन करेगा? उपराष्ट्रपति करेगा। किस अनुच्छेद के अंदर? अनुच्छेद नंबर 65 में। और राष्ट्रपति का पद मैक्सिमम छह महीने से अधिक खाली नहीं रहना चाहिए, यानी छह महीने के अंदर राष्ट्रपति को के पद को भरना अनिवार्य रहता है। मैक्सिमम कितने दिनों तक वो कार्य कर सकते हैं? छह महीना तक, ध्यान रखना है। और राष्ट्रपति को जितना भी पेंशन, जितना भी सैलरी मासिक जो मंथली दिया जाता है वो सारी सुविधाएं उसके अंदर दी जाती है। तो ध्यान रखना है आप लोगों को, राष्ट्रपति का पद खाली रहने पर उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति का कार्य करेगा। किस अनुच्छेद के अंदर मेरे भाई? किस अनुच्छेद के अंदर? अनुच्छेद नंबर 65। और आगे देखते हैं, इसी में देख लेते हैं अब जो है उपराष्ट्रपति कौन बन सकते हैं, यानी उपराष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम क्या-क्या योग्यता होना चाहिए। उपराष्ट्रपति कोई भी निर्वाचित होना चाहेगा तो उनके लिए क्या-क्या योग्यता होना चाहिए। तो सबसे पहली बात याद रखिएगा कि उपराष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु कितना होना चाहिए? 35 वर्ष पूरा कर लिया हो तभी वो उपराष्ट्रपति के पद के लिए निर्वाचन हो सकते हैं। क्लियर है? तो पहली बात क्या याद रखना है, उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए न्यूनतम उम्र कितना होना चाहिए? 35 वर्ष होना चाहिए। दूसरा बात याद रखना है, भारत का नागरिक होना चाहिए, भारत का नागरिक होना चाहिए। तीसरा बात याद रखिएगा, राज्यसभा के सदस्य निर्वाचित होने योग्य हो, यानी राज्यसभा के अंदर जो सदस्य निर्वाचित होते हैं जितनी योग्यता होना चाहिए वो सभी योग्यता राष्ट्रपति के चुनाव में उम्मीदवार को होना चाहिए, तभी वो राष्ट्रपति का चुनाव लड़ सकता है। राज्यसभा के सदस्य निर्वाचित होने योग्य। अगला देखते हैं, निर्वाचन के किसी भी प्रकार के निर-, निर्वाचन के समय, यहाँ पर समय छूट गया, आप लोग छाप लीजिएगा। निर्वाचन के समय किसी भी प्रकार के लाभ के पद पर नहीं हो। जिस समय निर्वाचन होना है उस समय वो किसी भी प्रकार के लाभ के पद पर नहीं हो। मेरे भाई एक बात ध्यान रखिएगा आप लोग, भारत के अंदर प्रेसिडेंट, ये देखिए पी फॉर प्रेसिडेंट हो जाएगा, V V P vice president हो जाएगा, और ये गवर्नर, ये तीनों भारत के अंदर लाभ का पद नहीं माना जाता है।
भारत में कौन कौन से ऐसे पद हैं जिसको लाभ के पद में नहीं रखा गया है? तो ध्यान रखिएगा, प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति, वाइस प्रेसिडेंट यानी उपराष्ट्रपति और ये गवर्नर, इसको भी लाभ के पद के अंदर नहीं रखा गया। तो अभी क्या हुआ, ध्यान से सुनिएगा एक सेकंड के लिए कि ये पश्चिम बंगाल के राज्यपाल श्री जगदीप धनखड़, इसलिए उनको उम्मीदवार बनाया गया एनडीए की तरफ से, है ना। वे इस समय जो थे क्या थे, राज्यपाल थे, पश्चिम बंगाल के राज्यपाल थे। और राज्यपाल का पद जो होता है वो लाभ के पद पे नहीं माना जाता, इसीलिए इनको उपराष्ट्रपति के पद के लिए एनडीए ने अपना उम्मीदवार बनाया और ये जीत के भी अपने देश के लिए उपराष्ट्रपति बन चुके हैं। शपथ ग्रहण 11 अगस्त को है। आगे देखते हैं, तो ध्यान रखना है कि भारत के अंदर बताइए कौन कौन से ऐसे पद हैं जो लाभ के पद को नहीं माना जाता है। तो राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और गवर्नर यानी राज्यपाल। क्लियर है? तो आगे देखते हैं, निर्वाचन के समय किसी भी प्रकार के लाभ के पद पर नहीं हो, ध्यान रहेगा। अगला है वह संसद किसी संसद के वह संसद के किसी सदन या फिर राज्य के विधानमंडल का किसी सदन का सदस्य नहीं हो हो सकता है। क्लियर है? या तो संसद का भी सदस्य नहीं हो सकता है या किसी भी राज्य के अंदर विधानमंडल का सदस्य नहीं हो सकता। अगर वैसा होता है और वो अपने चुनाव में उम्मीदवारी करता है तो वो जिस सदन का सदस्य था उस सदन की सदस्यता उसकी ऑटोमेटिक क्या हो जाएगी, समाप्त हो जाएगी। क्लियर है? तो ध्यान रखना है कि आप लोगों को उपराष्ट्रपति बनने के लिए क्या क्या योग्यता होनी चाहिए। यहाँ से क्वेश्चन आता है, इस टाइप से पूछा जाएगा, बताइए उपराष्ट्रपति बनने के लिए इनमें से कौन सी योग्यता अनिवार्य नहीं है। तो ये चार पांच बात बताएं, इसको ध्यान रखिएगा। ऐसा ही क्वेश्चन पूछा जाएगा, बताइए उपराष्ट्रपति के चुनाव में इनमें से कौन सा उम्मीदवार के लिए योग्यता नहीं है, हो सकता है। तो पहला याद रखना है कि न्यूनतम उम्र कितना होना चाहिए, 35 वर्ष होना चाहिए, भारत का नागरिक होना चाहिए। तीसरा बात याद रखना है कि राज्यसभा के अंदर सदस्य निर्वाचित होने योग्य हो। चौथा बात याद रखना है, निर्वाचन के समय किसी भी प्रकार के लाभ के पद पे नहीं हो। पांचवा बात याद रखना है, वो संसद के किसी भी सदस्य किस, किसी भी सदन का सदस्य या फिर किसी राज्य के अंदर विधानमंडल का सदस्य नहीं होना चाहिए, तभी वह व्यक्ति उपराष्ट्रपति के चुनाव में अपनी भागीदारी ले सकता है। और देख लेते हैं इसके आगे उपराष्ट्रपति के बारे में देखते हैं आगे। निर्वाचन के लिए निर्वाचक मंडल, उपराष्ट्रपति के चुनाव के लिए जो निर्वाचन के लिए निर्वाचक मंडल हो गए, इसका चर्चा किया गया किस अनुच्छेद के अंदर, अनुच्छेद नंबर 66 यानी 66, ध्यान रखना है। उपराष्ट्रपति के चुनाव के लिए निर्वाचक मंडल का गठन किया गया किस अनुच्छेद के अंदर, अनुच्छेद नंबर 66। उपराष्ट्रपति के अंदर चुनाव होना है तो उसके लिए निर्वाचक मंडल होते हैं और इस निर्वाचक मंडल का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद के अंदर है, अनुच्छेद नंबर 66 में।
किस अनुच्छेद के अंदर है? 66। राष्ट्रपति का जो चुनाव होता है अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत द्वारा होता है, गुप्त मतदान के द्वारा होता है। ध्यान रखना है कि राष्ट्र उपराष्ट्रपति का जो चुनाव होगा अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत द्वारा होता है, गुप्त मतदान के द्वारा किया जाता है। एकल संक्रमणीय गुप्त मतदान के द्वारा इन उपराष्ट्रपति का भी चुनाव होता है। अब देखिए उपराष्ट्रपति के चुनाव में कौन-कौन भाग लेते हैं, इसको ध्यान रखिएगा कि उपराष्ट्रपति के चुनाव में लोकसभा के सदस्य और उसके साथ साथ में मनोनीत सदस्य, लोकसभा के सदस्य और साथ साथ में मनोनीत सदस्य और राज्यसभा के सदस्य, निर्वाचित सदस्य और मनोनीत सदस्य भी भाग लेते हैं। क्लियर है? और अगर हम लोग एक बात ध्यान रखिएगा आप लोग, राष्ट्रपति के चुनाव में लोकसभा के जो सदस्य होते हैं वो भाग लेते हैं और राज्यसभा के जो सदस्य होते हैं वो भाग लेते हैं और विभिन्न राज्य के जो विधानसभा हैं और उस विधानसभा के अंदर निर्वाचित सदस्य जो हैं वो भी भाग लेते हैं, यानी विधायक। उसमें राष्ट्रपति के अंदर मनोनीत सदस्य जितने भी हैं वो भाग नहीं लेते हैं, लेकिन उपराष्ट्रपति के चुनाव में मनोनीत सदस्य भी भाग लेते हैं। जैसे देख लीजिए लोकसभा के जितने भी निर्वाचित सदस्य वो तो भाग लेगा ही लेगा, उनके साथ साथ में जो मनोनीत सदस्य वो भी भाग लेंगे। राज्यसभा के अंदर जो निर्वाचित सदस्य वो तो भाग लेंगे, उनके साथ साथ में मनोनीत सदस्य जो है वो भी भाग लेंगे। विभिन्न राज्य के अंदर जो विधानसभा सदस्य है वो भाग नहीं लेंगे, विधानसभा के सदस्य भाग लेंगे राष्ट्रपति के चुनाव में। क्लियर है? तो इतना एक सेकंड के अंदर लिखिए। देखिए राष्ट्रपति से उपराष्ट्रपति से और बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, देख लेते हैं। अगर उपराष्ट्रपति की बात करें हम लोग, उपराष्ट्रपति के शपथ ग्रहण का, उपराष्ट्रपति का जो शपथ ग्रहण होता है वो शपथ दिया दिलाया जाता है, वो राष्ट्रपति के द्वारा दिलाया जाता है। उपराष्ट्रपति को शपथ किसने दिलाते हैं? राष्ट्रपति के द्वारा। किस अनुच्छेद के अंदर ये कहा गया है? अनुच्छेद सड़सठ। अनुच्छेद सड़सठ के अंदर ये कहा गया है उपराष्ट्रपति को पद की शपथ किसके द्वारा दिलाया जाएगा? राष्ट्रपति के द्वारा दिलाया जाएगा। और ध्यान रखिएगा जिस दिन शपथ ग्रहण हुआ उस दिन से लेके पांच वर्षों तक की अवधि के लिए वो उपराष्ट्रपति के पद के रूप में काम करेंगे। ध्यान रखना है, उपराष्ट्रपति शपथ ग्रहण की तिथि से पांच वर्षों के तक पद ग्रहण करेगा, यानी जिस दिन उनका शपथ ग्रहण हुआ उस दिन से लेके पांच वर्षों की अवधि तक के लिए वो पद पे उपराष्ट्रपति के रूप में रहेंगे। और उस पांच वर्ष के पहले ही देश के फिर नए उपराष्ट्रपति चुन लिए जाएंगे। अगर सपोज that उस स्थिति में पांच वर्ष के अंदर नहीं चुना गया तो वो जब तक देश के नए उपराष्ट्रपति नहीं बन जाते हैं तब तक यही उपराष्ट्रपति कार्य करते रहेंगे। क्लियर है? देखिए यहाँ पर लिखे हैं, उपराष्ट्रपति अपने पद की अवधि समाप्त हो जाने पर भी तब तक पद धारण करता रहेगा जब तक कि उसका उत्तराधिकारी पद ग्रहण नहीं कर ले। इसका मतलब ये हुआ कि वो जो उपराष्ट्रपति है तब तक बने रहेंगे जब तक कि उसका उत्तराधिकारी कोई चुन के नहीं आ जाए, है ना। तो ध्यान रखना, उपराष्ट्रपति तब तक कार्य करते रहेंगे जब तक कि उनका कोई भी उत्तराधिकारी चुन के नहीं आ जाते। उनका उत्तराधिकारी चुन के आ जाएंगे, उनका पद क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। और जो उत्तराधिकारी है वो उपराष्ट्रपति का पद कार्य का जितना भी कार्य है वो करना शुरू कर देगा। क्लियर है? इसी में और आगे देख लेते हैं कि अभी तक में देश के उपराष्ट्रपति कौन-कौन बने हैं और उसका सेशन क्या रहा है, ध्यान रखिएगा। अब देख लेते हैं हम लोग भारत के अभी तक में कौन-कौन उपराष्ट्रपति बने हैं और उनका कार्यकाल कितने, कब से कब तक रहा है। तो सबसे पहले ध्यान रखना है देश के पहले उपराष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। देश के पहले उपराष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, इनका कार्यकाल उन्नीस सौ बावन से लेकर उन्नीस सौ बासठ ईस्वी तक रहा है। ये देश के ऐसे उपराष्ट्रपति हुए जो लगातार दो बार निर्वाचित हुए। देश के राष्ट्रपति जो दो बार लगातार निर्वाचित हुए वो कौन है? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ सत्तावन से उन्नीस सौ बासठ, दस वर्षों तक लगातार देश के एकमात्र उपराष्ट्रपति कौन रहे हैं? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन दो बार उपराष्ट्रपति रहे और देश के दूसरे राष्ट्रपति भी रहे। ध्यान रखना है, देश के दूसरे राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। इन्हीं के जन्म दिवस पर हम लोग पाँच सितंबर को शिक्षक दिवस के रूप में मनाते हैं इनका जन्म दिवस। क्लियर है? अगला देखिए डॉक्टर जाकिर हुसैन, इनका कार्यकाल की बात करें उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ सड़सठ। डॉक्टर जाकिर हुसैन का कार्यकाल उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ सड़सठ। देश के तीसरे उपराष्ट्रपति थे बीबी गिरी। देश के तीसरे उपराष्ट्रपति कौन? बीबी गिरी। इनका कार्यकाल उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सौ उनहत्तर, ये दो वर्षों के लिए बने थे, ध्यान रखिएगा। चौथे, चौथा राष्ट्र उपराष्ट्रपति गोपाल स्वरूप पाठक। देश के चौथे उपराष्ट्रपति कौन? गोपाल स्वरूप पाठक। इनका कार्यकाल उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ चौहत्तर। पांचवें उपराष्ट्रपति बी डी जत्ती, ध्यान रखिएगा, पांचवें उपराष्ट्रपति के रूप में कौन बने थे? बी डी जत्ती। इनका कार्यकाल उन्नीस सौ चौहत्तर से लेकर उन्नीस सौ उन्यासी तक रहा था। छठे उपराष्ट्रपति के रूप में मोहम्मद हिदायतुल्लाह, इनका कार्यकाल उन्नीस सौ उन्यासी से उन्नीस सौ चौरासी। हिदायतुल्लाह का कार्यकाल कितने वर्षों का था? पांच वर्ष। कब से कब तक? उन्नीस सौ उन्यासी से उन्नीस सौ चौरासी। आर वेंकटरमन उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ सतासी इनका कार्यकाल था। आर वेंकटरमन देश के सातवें उपराष्ट्रपति के रूप में उन्नीस सौ चौरासी से लेकर उन्नीस सौ सतासी तक कार्य किए। अगला है डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा। डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा देश के आठवें उपराष्ट्रपति के रूप में उन्नीस सौ सतासी से लेकर उन्नीस सौ बयानवे तक काम किए। क्लियर है? आगे देखते हैं के आर नारायण। के आर नारायण का जो है कार्यकाल उन्नीस सौ बयानवे से उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी तक रहे देश के नौवें उपराष्ट्रपति के रूप में। अगला है देश के दसवें उपराष्ट्रपति कृष्णकांत, इनका कार्यकाल उन्नीस सौ संतानवे से लेकर दो हज़ार ईस्वी दो हज़ार दो तक था।
कृष्णकांत जो देश के दसवें उपराष्ट्रपति के रूप में कार्य कर रहे थे, इनका कार्यकाल उन्नीस सौ संतानवे से दो हज़ार दो। अगला ग्यारहवें उपराष्ट्रपति जो, जो थे भैरव सिंह शेखावत, ध्यान रखिएगा भैरव सिंह शेखावत का कार्यकाल दो हज़ार दो से लेकर दो हज़ार सात ईस्वी तक। भैरव सिंह शेखावत देश के ग्यारहवें राष्ट्रपति के रूप में कार्य किए, कब से कब तक? दो हज़ार दो से लेकर दो हज़ार सात तक। बारहवें उपराष्ट्रपति के रूप में जो काम किए हैं वो हामिद अंसारी थे। बारहवें उपराष्ट्रपति के रूप में कौन कार्य किए? हामिद अंसारी। इनका कार्यकाल दो हज़ार सात से लेकर दो हज़ार बारह तक, सॉरी दो, दो हज़ार सात से सात से बारह होगा कि दो हजार, सॉरी सॉरी दो, दो बार कार्य रहे थे, हाँ दो बार रहेंगे, दो हज़ार सात से लेके दो हज़ार सत्रह, ठीक है।
नहीं सत्रह।
हामिद अंसारी दो बार लगातार चुने गए दो हज़ार सात से लेके दो हज़ार सत्रह तक। अगला जो है एम वेंकैया नायडू, एम वेंकैया नायडू जो है इनका कार्यकाल दो हज़ार सत्रह से लेके दो हज़ार बाईस तक और देश के चौदहवें उपराष्ट्रपति के रूप में निर्वाचित होके चुने गए हैं कौन? निर्वाचित हुए कौन?
जगदीप धनखड़।
जगदीप धनखड़। श्री जगदीप धनखड़ देश के चौदहवें उपराष्ट्रपति के रूप में निर्वाचित हुए। इनका शपथ ग्रहण ग्यारह अगस्त को होना है। क्लियर? ये तो सभी जो ये जो जितना भी लिस्ट दिए हैं आपको दिए उपराष्ट्रपति के बारे में कि अभी तक में देश के कौन-कौन उपराष्ट्रपति बने हैं और उनका कब से कब तक कार्यकाल था। अब जान लेते हैं हम लोग देश के जो नए उपराष्ट्रपति बने हैं उनके बारे में थोड़ा डिटेल, उनकी थोड़ा परिचय जान लेते हैं, वो कहाँ से आते हैं, उनका राजनीतिक करियर क्या है, ठीक है, उसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। देश के चौदहवें उपराष्ट्रपति जो निर्वाचित हो गए वो कौन हुए? श्री जगदीप धनखड़। श्री जगदीप धनखड़ एनडीए की तरफ से उम्मीदवार थे और कांग्रेस की ओर से मार्गरेट अल्वा उम्मीदवार थी। क्लियर है? दोनों के बीच में चुनाव संपन्न हुआ जिसमें श्री जगदीप धनखड़ ने कुल मिला के पाँच सौ अट्ठाईस वोट हासिल किए, मार्गरेट अल्वा ने एक सौ बयासी वोट हासिल करी और पंद्रह वोट जो था वो अवैध था। तो इस तरह से श्री जगदीप धनखड़ निर्वाचित हुए, बहुत ज़्यादा वोटों से इन्होंने लीड ले लिया। कौन विजयी हुए? श्री जगदीप धनखड़ देश के चौदहवें उपराष्ट्रपति के लिए चुने गए। और किनको इन्होंने हराया? मार्गरेट अल्वा को मात्र एक सौ बयासी वोट आया और श्री जगदीप धनखड़ को कुल मिला के कितना आया? पाँच सौ अट्ठाईस। अब जान लेते हैं थोड़ा जगदीप धनखड़ के बारे में, उसकी प्रारंभिक जीवन। तो उनके प्रारंभिक जीवन की बात करें तो उनका जो जन्म हुआ था राजस्थान के झुंझुनू में। जगदीप, श्री जगदीप धनखड़ का जन्म कहाँ हुआ था? राजस्थान के झुंझुनू में। अठारह मई उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी को इसका जन्म हुआ है। अठारह मई उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी को इनका जन्म हुआ है राजस्थान के झुंझुनू में। प्राथमिक शिक्षा इनका गांव में ही हुआ और ग्रेजुएशन करने के लिए ये राजस्थान के जयपुर गए और इस जयपुर यूनिवर्सिटी के अंदर इन्होंने ग्रेजुएशन किया। ग्रेजुएशन करने के बाद इन्होंने अपना जो जीविका चलाने के लिए पेशा शुरू किया तो वो वकील के रूप में इन्होंने एक कार्य करना शुरू किया राजस्थान के अंदर ही, और वकील के रूप में बहुत दिनों तक इन्होंने काम किए। उसके बाद जो है इनको खेल से बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था, खेल में बहुत ज़्यादा ये रुचि रखते थे, इसीलिए इनको जो है राजस्थान के अंदर ओलंपिक और टेनिस महासंघ के अध्यक्ष भी बनाए गए। राजस्थान के अंदर टेनिस और ओलंपिक महासंघ के अध्यक्ष बनाए गए थे किनको? श्री जगदीप धनखड़ को। उसके बाद अगर बात करें राजनीतिक जीवन में, तो ये राजनीतिक जीवन में शुरुआत में उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी को राजनीतिक जीवन में आए। उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी में राजनीतिक जीवन में आए। उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में, उन्नीस सौ नवासी में पहली बार विधानसभा के अंदर सदस्य निर्वाचित हुए। उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में पहली बार विधानसभा सदस्य के रूप में निर्वाचित हुए। उनके बाद जो है तीस जुलाई 2019 को, तीस जुलाई 2019 को पश्चिम बंगाल के राज्यपाल के रूप में इनको नियुक्त किया गया। तब से लेके आज तक वो वो मतलब पश्चिम बंगाल के राज्यपाल के रूप में कार्य कर रहे थे। इनका चर्चा हुआ उपराष्ट्रपति का चुनाव के लिए, इनका नाम का घोषणा हुआ और चुनाव हुआ और चुनाव में ये विजयी भी हुए, यानी जीते भी। और अब जो है देश के चौदहवें उपराष्ट्रपति के रूप में ग्यारह अगस्त को इन्होंने शपथ ग्रहण करेंगे और देश को एक नया उपराष्ट्रपति मिलेगा श्री ज, श्री जगदीप धनखड़ के रूप में। तो श्री जगदीप धनखड़ आपके देश के, हमारे देश के चौदहवें राष्ट्र उपराष्ट्रपति के रूप में कार्य शुरू करेंगे। कितने तारीख से? ग्यारह अगस्त से। ये कुछ जानकारी उपराष्ट्रपति से और देश के जो नए उपराष्ट्रपति चुन के आए श्री जगदीप श्री जगदीप धनखड़ के बारे में हम पूरी डिटेल से आप लोगों को बताने का प्रयास किए और ये पूरी कहानी थी। अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर कीजिए। आज की सभा हम लोगों का यहीं तक रहने रहने देंगे। अगली सभा में फिर से अगले दिन मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।